हाय फ्रेंड्स, आज का रेसिपी दिखने में जितना यमी लग रहा है ना, खाने में ये उससे भी ज़्यादा यमी है। कोलकाता के चॉप में अगर मेरा कोई फेवरेट चॉप है ना तो वो यही Chingri Chop है, जिसका मतलब है बंगाली स्टाइल में Prawn cutlet. चलो तो बिना टाइम वेस्ट करे चलते हैं इसे बनाने के लिए। सबसे पहले मैंने ब्रेड क्रम्स के लिए दो ब्रेड को मिक्सी में पीस लिया है और ब्रेड क्रम्स तैयार है। अब नेक्स्ट हम लगभग आधा कप झींगे को पीस लेंगे। फिर दो मध्यम आकार के आलू जिसे मैंने उबाल लिया है उसे मसल लेंगे, वो भी एकदम अच्छे से। अब एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करके उसमें एक मध्यम आकार का बारीक कटा हुआ प्याज, एक छोटा चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच अदरक का पेस्ट डालकर इसे मध्यम आंच पर अच्छे से पकाओ जब तक कि अदरक लहसुन की कच्ची महक दूर हो जाए और प्याज भी लगभग हल्का भूरा रंग का हो जाए। अब इसमें पिसा हुआ झींगा डालो और लगभग तीन से चार मिनट मध्यम आंच पर पका लो। फिर स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच शक्कर डालकर सब कुछ मिलाकर मध्यम आंच पर तब तक पकाओ जब तक कि झींगा अच्छे से पक जाए। फिर उसमें उबला और मसला हुआ आलू डालकर सब कुछ एक बार अच्छे से मिला लो। फिर मध्यम आंच पर पहले दो से तीन मिनट पकाओ, फिर ढककर धीमे आंच पर दो से तीन मिनट छोड़ दो। फिर गैस को बंद करके दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया, एक छोटा चम्मच घी, एक छोटा चम्मच नींबू का रस डालकर अच्छे से मिला लो। अब मैंने एक अंडे में स्वाद अनुसार नमक और काली मिर्च का पाउडर डालकर फेंट लिया है, लेकिन फिर मुझे लगा कि शायद एक अंडा काफी नहीं होगा तो मैंने एक और अंडा भी डालकर फेंट लिया है। अब मैंने लिया है बनाया हुआ झींगा वाला मसाला, फेंटा हुआ अंडा, ब्रेड क्रम्स, आवश्यकता अनुसार मैदा जिसे हम यूज करेंगे चॉप को कोट करने के लिए, और कुछ कच्चे झींगे। वैसे आप ये कच्चे प्रॉन्स को स्टफ करने वाला स्टेप ना पूरी तरीके से स्किप कर सकते हो। अब कटलेट जितना एक झींगा मसाला जो हमने बनाया था उसका पोर्शन लेके उसे एक अंडे का आकार दे दो। फिर जैसे हम आलू पराठे में फिलिंग भरते हैं ना, वैसे ही चॉप में खड्डा बना के एक कच्चा झींगा भरो, ऐसे कि जो झींगे का पूंछ है ना वो कटलेट से बाहर निकला हो। ऐसे करने से चॉप दिखने में ज्यादा अच्छा लगता है। मेरे पास बिना टेल वाला प्रॉन्स था तो मैंने तो वही यूज करा है। बस झींगे का जो पीछे का हिस्सा है ना वो थोड़ा सा कटलेट से बाहर निकाल कर रखा है।
अगर प्रॉन का टेल अगर चॉप के बाहर हो ना तो वो तलने के बाद इंटैक्ट रहता है, लेकिन अगर आपने मेरे तरह बस झींगे का पिछला हिस्सा चॉप के बाहर रखा हो ना तो वो तो तलने के बाद श्रिंक हो जाएगा और हार्डली चॉप के बाहर कोई प्रॉन दिखेगा। आप ये कच्चे प्रॉन वाला स्टेप जैसे भी कर सकते हो करो, या फिर जैसे मैंने कहा इसे पूरी तरह से स्किप कर दो। फिर चॉप को पहले मैदे में, फिर उसके बाद अंडे में और फिर ब्रेड क्रम्स में कोट कर लो। अब यहाँ ध्यान ये रखना कि अंडे के लिए एक हाथ यूज करना और ब्रेड क्रम्स के लिए दूसरा, इससे ब्रेड क्रम्स गीले गीले नहीं होंगे। अब आप एक्स्ट्रा क्रिस्पी कोटिंग के लिए ना मेरे तरह चॉप पर एक और अंडा और फिर ब्रेड क्रम्स का लेयर डाल सकते हो। ऐसे ही सारे चॉप्स को मैंने बना लिए हैं। अब इसे आवश्यकता अनुसार डीप फ्राई करने के लिए तेल गरम करके मध्यम आंच पर चॉप को बीच-बीच में चलाते हुए हर तरफ से चॉप गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक पका लो। मुझे लगभग 15 से 18 मिनट लगे थे चॉप के एक बैच को तलने में। और बस ये शानदार Chingri Chop लगभग तैयार है। बस ऊपर से थोड़ा सा काला नमक छिड़को और ये पूरी तरीके से कोलकाता स्टाइल में तैयार है। आप इसे शाम के वक्त गर्मा-गर्म चाय, नींबू नमक वाला स्लाइस प्याज और ककड़ी और केचप और चिली सॉस के साथ खाओ तो मजा ही आ जाएगा। ये रेसिपी को लाइक करना तो बनता ही है और यहाँ नए हो तो सब्सक्राइब। और आप ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना जिन्हें भजिया टाइप की चीज़ें खानी पसंद हो।